नमस्कार दोस्तों, करेंसी प्री मार्केट एनालिसिस पे आप सभी का स्वागत है। आज है Sixth September 2023। कल DOLLARINDEX काफी ज्यादा स्ट्रेंथ हुआ। परसों that means the fourth of September को यूएस हॉलीडे था, फॉलोड बाय जो कल ओपनिंग हुआ, ओपनिंग से ही DOLLARINDEX में स्ट्रेंथ दिखी गया। डिटेल्स में यहाँ से हम क्या-क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं उसके लिए आइए हम चार्ट पे चलते हैं। DOLLARINDEX अभी है 104.79, जो इमीडिएट रेजिस्टेंस था 104.50 से 104.70, उसके ऊपर जाके सस्टेन कर रहा है। नेक्स्ट इमीडिएट जो रेजिस्टेंस हमारे पास है वो है 105.50 से 105.70। That is expected to be a major resistance area. Considering that in mind, DOLLARINDEX में और भी ऊपर स्ट्रेंथ होने का एक्सपेक्टेशंस है। डॉलर रूपी, डॉलर रूपी में before that mean still Monday fourth of September एक रेंज बाउंड मूव हो रहा था बिटवीन 82.50 एंड 82.85। यहाँ पे मैं बार-बार बोल रहा था, यहाँ पे प्राइस रिजेक्शंस आ रहा है। इसके that being the case, 82.80, 82.85 is a major resistance area और कल कन्विंसिंगली वो रेजिस्टेंस एरिया को तोड़ के ऊपर चला गया है, अभी 83.05। सो रूपी में काफी ज्यादा स्ट्रेंथ देखा गया है। उसका रीजन क्या है क्या नहीं है, कोई बोलेगा आउटफ्लोज है, कोई बोलेगा एशियन करेंसीज में वीक हुआ है, कोई बोलेगा DOLLARINDEX Strengthened हुआ है, कोई बोलेगा एशियन करेंसीज वीक हुआ है। Means these are the reasons. उसमें से कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, कोई कम इंपॉर्टेंट होगा। बट यहाँ पे अगर प्राइस के हिसाब से हम देखेंगे तो ये जो 82.80, 82.85 जहां पे बार-बार डॉलर रुपी आने के बाद हथौड़े से ठोका जाता था, यानी पिटाई धुलाई होता था, यहाँ पे जाके आने से ही सेल ऑफ होता था एंड दोबारा ये 60-65 के लेवल पे आ जाता था। That is why this area 82.80 से 82.85 was prominent resistance area. जब इसके ऊपर प्राइस सस्टेन करने लगा and equal amount of selling pressure missed from the market, so यहाँ पे और भी ज्यादा ऊपर की तरफ जाने का मीन्स काफी मोमेंटम देखा गया during the day and finally closed at 82.02। अभी क्या हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? यहाँ पे देखने वाला चीज यही है कि आपका जो डेली आरएसआई है ये करेंटली एट 61.47 और वीकली जो है वो रीचिंग सिक्सटी, 59.15। सो इस लेवल पे हमें देखना है क्या इनविजिबल हैंड्स यहाँ पे एक्टिव होते हैं या नहीं। एक्सपेक्टेशंस, मार्केट एक्सपेक्टेशंस यही है कि आपका जो, अ, invisible hands are expected to be strong here. क्या होता है क्या नहीं होता है वो हमें ओनली टाइम विल टेल। अभी जो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस आपका है वो है आपका 82.83.15 से 83.20। इसके ऊपर फिर दोबारा ये एक के ऊपर जाने के लिए चैलेंज करेगा सेलर्स को। क्या होता है हमें ड्यूरिंग द डे देखना पड़ेगा, specially the invisible hands. GBP dollar कल अच्छा खासा वीक हुआ है from the days high of 1.2630 से ये लो मारा 1.2564, ऑलमोस्ट 100 पिप्स। अभी 1.2565। ये जो है ये एरिया इज क्रूशियल, ये मीन्स प्रीवियस सपोर्ट एरियाज पे था। यहाँ पे हमें देखना है कि प्राइस इसमें कंसोलिडेट करके ऊपर जाने का प्रयास करता है या नहीं, या नीचे की तरफ टूवर्ड्स 1.243050 की तरफ जाने का तैयारी करता है। कल का जो हमारा एनालिसिस था वहां पे हम एक outside inside pattern almost on all currencies देख रहे थे, जहां पे ये जो ट्रे नेक लाइन है इसके ऊपर ही हमें बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढना था और इसके जब तक ये ऊपर नहीं जाता है तब तक साइडवेज टू लिटिल वीक हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। ये across GBP dollar, GBP INR, euro dollar and euro INR पे हम देख रहे थे। जीबीपी आईएनआर में बाउंस बैक किया, एक पिन बार बनाया हुआ है। It's because of the dollar rupee component, क्योंकि जीबीपी वीक हुआ है बट रुपी अच्छा खासा स्ट्रांग हुआ है, करीबन 30 से 35 पैसे का स्ट्रेंथ कल हमने देखे। दैट बीइंग द केस, ये जो पिन बार है, पिन बार के हाई के ऊपर really we can expect some good buying pressure towards the neck line of this range, that is 105.30 से 105.50 की तरफ। Below the low of the pin bar एक क्विक शार्प सेल ऑफ हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यूरो डॉलर पे हम यहाँ पर भी हम आउटसाइड इनसाइड के हिसाब से एक बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए इंतजार कर रहे थे above this neck line that is at 1.0950। एक बाइंग स्प्री हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन उधर तो जाने दूर, उल्टा नीचे की तरफ आके लोअर टारगेट को टेस्ट किया, दैट मीन्स 1.07 का जो टारगेट है उसको सपोर्ट लेवल है उसको टेस्ट किया। यहाँ पे प्राइस क्या फर्दर कंसोलिडेट या हल्का सा वीक होते हैं या बाउंस बैक करने का प्रयास करते हैं। अभी as of now bounce back का कोई नामो निशान हमें दिख नहीं रहा है। Bounce back towards the higher ends नामो निशान है नहीं। That being the case sideways to softness होने का एक्सपेक्टेशंस हमें यहाँ पे दिख रहा है। यूरो आईएनआर पे भी हमने यहाँ पे आउटसाइड इनसाइड के एक्सपेक्टेशंस के बेसिस पे बाइंग अपॉर्चुनिटी हम ढूँढने का प्रयास कर रहे थे। इसके ऊपर 90.35 से 90.50 के ऊपर हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, लेकिन वो कल भी दिखा नहीं है। तो यहाँ पे प्राइस थोड़ा सा कंसोलिडेशन होने देते हैं जब तक कोई स्ट्रॉन्ग रिवर्सल कैंडल या रिवर्सल सेटअप हम यहाँ पे नहीं देखते हैं। देखने वाला बात है आपका डॉलर रेट 147.57, ये कल जो हाई मारा है वो है आपका 147.80। ये कल का जो हमारा एनालिसिस था, यहाँ पे एक रेंज है, ये रेंज इज क्रूशियल। इसके रेंज के लो के नीचे और ऑल्सो दिस ट्रेंड लाइन के लो के नीचे हमें एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर एंटिसिपेट कर रहे थे, लेकिन क्या सेटअप आया? नहीं, सेटअप उधर कुछ आया नहीं है। रेदर ये ऊपर की तरफ चला गया है। ऊपर की तरफ जो हमारा 148 से 151 तीन बीगी का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया है। इस लेवल पे बीओजे क्या करते हैं हमें देखना है। ये आईएनआर पे सिमिलरली हम बाइंग अपॉर्चुनिटी के लिए इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कंफर्मेशंस मिल नहीं रहा है। ये ट्रेंड लाइन बाइंग अपॉर्चुनिटी तभी मिलेगा जब ये ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस के ऊपर स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल्स हम देखेंगे। डॉलर कैंडी ये 1.3650 को दोबारा टेस्ट किया हुआ है। अभी क्या यहाँ पे थोड़ा सा टाइम पास करके ब्रेकआउट करता है या नीचे की तरफ ब्रेक डाउन करते हैं, these are the two opportunities हमें देखना है। आरएसआई के हिसाब से स्ट्रेंथ देखा गया है। ऑसी डॉलर में काफी वीकनेस देखा गया है। यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद मीन्स ऊपर जाने के लिए एक ही था कि ऑल these resistance areas को तोड़ तोड़े, लेकिन वो तोड़ने के बावजूद बा, बाद भी 0.6575 का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था। रेदर उधर ना जाते हुए ऑसी डॉलर रेदर नीचे सॉफ्ट हो चुका है, दैट मीन्स वीकेंड हो चुका है। अभी यहाँ पे मल्टीपल सपोर्ट एरिया पे आके, मल्टीपल सपोर्ट मीन्स रिसेंटली कितने सेवनटीन अगस्त ऑनवर्ड्स कितना, seventeen August then your twenty fifth August and the current level, यहाँ पे आके फिर दोबारा ट्रिपल बॉटम बनाने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन अभी तक क्या यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा, उसके लिए कोई कन्विक्शन अभी दिख नहीं रहा है। डॉलर सी एन एच 7.3140, ये जो है इतना पीबीओसी का इफोर्ट्स के बावजूद भी ऊपर चला गया 7.3140। यहाँ पे जो आपका फर्स्ट सितंबर को पिन बार था, इसके हाई के ऊपर एक अच्छा खासा अपमूव हम एक्सपेक्ट कर रहे थे एंड वही हुआ है टुवर्ड्स 7.34 की तरफ। अभी रेगुलर बेसिस पे हमें पीबीओसी को नजर में रखना है, क्या क्या मेजर्स लाते हैं other than the intervention part. BRENTOIL 89.88 कल एक अच्छा खासा अपमूव मारा था, 90.88 मारने के बाद एक डॉलर नीचे अभी है। ये जो जोन है ये it's a very crucial zone. ये जोन अभी यहाँ पे कोई पॉजिटिव प्राइस फॉर्मेशंस क्या हमें दिखता है? अगर दिखता है तो यहाँ पे एक अच्छा खासा एक अपमूव के लिए हमें तैयार होना पड़ेगा for a target equal to this much, यानी आपका टुवर्ड्स 106। अभी भी हुआ नहीं है। यहाँ पर हमें देखना है कि ये थोड़ा सा प्राइस कंसोलिडेट करके स्ट्रेंथ दिखाते हैं या नहीं, और रिजेक्शन होके नीचे की तरफ आते हैं या। These are the two things that we can expect. क्या होता है only the time will tell. अगर कंसोलिडेट करके पॉजिटिव कैंडल के साथ स्ट्रेंथ दिखा के ये ऊपर की तरफ जाते हैं, in such a case BRENTOIL पे एक अच्छा खासा उछाल हम देख सकते हैं, विच इज नेगेटिव फॉर हमारा डॉलर। डॉलर आपका जो यूएस टेन ईयर ट्रेजरी काफी ऊपर है 4.26, यहाँ पे रेजिस्टेंस ना लेते हुए रेदर ये ऊपर की तरफ जाके सस्टेन कर रहा है। So only savers is RSI, daily RSI at 60, now at 59.96. US 2-year treasury आपका है सिमिलरली ये ऊपर ही है, कल का प्राइस यहाँ पे पिकअप नहीं कर रहा है, शायद ट्रेडिंग व्यू का कुछ इश्यूज होगा, and but the RSI is approaching 60, so that is only the savior as far as treasury yields are concerned. So पूरा का पूरा एनालिसिस में हमने क्या देखा है? हमने देखा है DOLLARINDEX स्ट्रेंथ होते हुए against GBP dollar, against euro dollar, against Aussie, against yen, against CNH, everything. तो रूपी कैसे छूट जाएगा, इसीलिए रूपी में भी अच्छा खासा वीकनेस हम देखें। अभी देखना है ढाई किलो का हाथ का कमाल होता है या नहीं, क्योंकि हम ढाई किलो का हाथ एक ऐसा है, आप अगर उनके ऊपर ज्यादा रिलाई भी नहीं कर सकते हैं और उनको इग्नोर भी नहीं कर सकते हैं। वो कहते हैं ना, स्वाद के लिए ना छोड़ सकते हैं और कांटे के लिए ना, स्वाद के लिए उसको खाना चाहते हैं और कांटे के लिए उसको अवॉइड करना चाहते हैं। ऐसा एक मीन्स एक मीन्स क्या बोलेंगे, मीन्स जरूरी एस्पेक्ट है जिसको हम इग्नोर भी नहीं कर सकते और इसको हम ब्लाइंडली फॉलो भी नहीं कर सकते हैं। सो, ऐसा एक सिचुएशन से सो करेंसी प्री मार्केट एनालिसिस अभी के लिए इतना ही। आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। इफ सो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने friends circle. Thank you and bye bye.